नमस्कार मेरा नाम है लोकेंदर के लानौत आप देख रहे हैं थिंग 360 जालोद माय मारी कुंडी है दाहोद माय मारो डीवो भूरेटियो नहीं मानो रे गोद्रा माय मारी जाजम एमदवाद मारी बैठक दल्ली माय मारी गादी भूरेटियो नहीं मानो रे आदिवासियों के हक और हकूप की अभिवक्ती के लिए रचे गए इस गीत को अब विद्रोही कंठ मिल रहे हैं उदेपूर, डूंगरपूर, प्रतापगड, बासवाडा जिहां राजिस्थान का वो आदिवासी बहुल इलाका जो अब चुनाव आते आते भाजपा और कॉंग्रेस के लिए सबसे बड़ी सिर्दर्दी बना हुआ है राहुल गांधी खुद 9 अगस्त यानिकी आदिवासी दिवसपर बासवाडा के मानगरधाम आने वाले हैं मानगरधाम से राहुल गांधी राजिस्थान में कॉंग्रेस के लिए चुनावी संखनात फूखेंगे ये अचानक से बासवाडा का मानगरधाम राजिस्थान की राजनिती में चर्चित जगे क्यों बनता जा रहा है देश की पूर प्रधान मंतरी इंद्रा गांधी कभी इसी मानगरधाम से चुनावी बिगुल फूख चुकी है कॉंग्रेस के चुनावी एजन्डे में सुरू से मानगरधाम सामिल रहा है बीते एक दसक में कुछ ऐसी घटनाई हुई है जो अब भाजपा और कॉंग्रेस दोने के लिए परिशानी खड़ी कर रही है बासवड़ा के मानगरधाम के सियाची वर्चस्व की कहानी के पीछे का आखिर खेल क्या है क्यों हर राजनितिक डल अब मानगरधाम से ही बड़े वोट वैंकी उपजाव जमीन तलासता है आज थोड़ा परदर परद समझने की कोशिश करेंगे 17 नौंबर 2013 को इसी मानगरध पहाड़ी पर अंग्रेजी हुकूमत ने गोविंद गुरू के नित्रित में इकटा हुए 1500 भीलों को मौत के घाट उतार गया था इतिहास में ये विबत्स गटना मानगरध नरसंधार के नाम से जाने गई कहते हैं कि जब मानगरध पहाड़ी पर गोविंद गुरू भीलों को लेकर इकटा हो रही थे तो आसपास के भीलों में एक अफवा फैल गई कि गोविंद गुरू राज मांगे छे यानि कि गोविंद गुरू राज मांग रहे हैं और पूरा भील समुदाय उनके पीछे हो गया लेकिन गोविंद गुरू क्या वाकई में राज मांग रहे थे एक सन्याशी को कौन सा राज चाहिए था ये राज भील समाज के सामजिक उत्थान और अधिकारों का राज था जो अब धीरे धीरे भील प्रदेश की मांग में बदल गया है लेकिन असल कहानी यहां से भी शुरू नहीं होती मानगर नरसंगार के बाद ना तो इस गटना को इतिहास में कोई खास तवज़ो दी गई और ना ही प्रजात अंतर की स्थापना के लंबे समय तक कोई बड़ी गटना का केंदर ये मानगर धाम रहा इस छेतर का आदिवासी समाज कोंगरेस से जुड़ा रहा और समय समय पर कोंगरेस भी मानगर धाम के बहाने से बुनाती रही इस नरसंगार के बाद गोविंद गुरू आदी वासियों के सबसे बड़े आदर्स बन गए और मानगर धाम उनके लिए सबसे पवित्र जगह है आजदी के दसकों बाद तक यह जगह आदी वासी समाज के लिए एक भावनात्मक जगह रही आश्ता स्रद्दा विश्वास सहित सामाजिक चेतना के नारे यहां से बुलंद होते रहे लेकिन ऐसे क्या हुआ कि अब मानगर धाम भीलों के राजनितिक चेतना का भी सबसे बड़ा प्रतीक बनता जा रहा है थोड़ा सा इन कारणों की परताल कर लेते हैं कहते हैं कि कोई भी वेचारी का अंदोलन कॉलेज और यूर्शिटी से सुरू होता है यहां सबसे पहले डूंगर पुर के भोगी लाल पंड्या कॉलेज पर चर्चा करना बहुत जरूरी है जहां 2006 में ही आदिवाशियों में इस तरह के विचारपन अपने लगेते हैं और इसका बहाना बना चात्रसंग चुनाव यह पहला मौका था जब वाम पंती चात्रसंगठन SFI ने भोगिलाल पंडा कॉलेज में दस्टक दे दी और कमाल तब हो गया जब SFI के उम्मिद्वार ने चात्रसंग चुनाव में ABVP और NSUI को पचारते हुए जीत दर्ज कर ली लेकिन तभी राजिस्तान में चात्रसंग चुनाव उपर रोग लगा दी जाती है लेकिन जो विचार इस कॉलेज में घुष चुका था वे फिर रुका नहीं है और फिर आदिवसी बहुल इस इलाके में चात्र आंदलोनों का एक सिलसला चल पड़ा 2010 में उसी इलाके में एक बड़ा चात्र आंदलन हुआ सरकार ने मांग मान ली और सीटों की संक्या 500 से बड़ागर 2000 कर दी इस आंदलन की सफलता पर सवार चात्र आंदलन को मानो अब एक नई रफ्तार मिल गई थी यहां से इन चात्रों ने एक नई संग्ठन को जनम लिया जिसका नाम था S.C.S.T. संगर्स मोर्चा इस मोर्चे के अध्यक्ष बने विक्रम कटारा 2012 में जैसे ही छात्र संग्च चुनावे से रो कठती है तो विक्रम कटारा इसी मोर्चे से चुनाव लड़ते हैं अब छात्र संग्च चुनावो और छात्र आंदलोनों के जरिए आदिवासी नजवान आपस में जुड़ने लगते हैं और फिर इसमें आदिवासी संस्कृति और आदिवासी पहचान का मुद्दा सामिल होता जाता है यहां एक दूसरे संग्टन पर भी चर्चा कर लेते हैं जिसकी जड़ में आरक्षन का खेल सामिल है 1995 में ट्राइबल सब प्लान एरिया में 45% आरक्षन आदिवासीयों को और 5% आरक्षन ऐसी वर्ग को दिया जाता है से 50% आरक्षन पर दूसरे वर्ग थे लेकिन 50% के इस कोटे में ज़्यादा तर सामाइन वर्ग के उम्मिद्वार ही चुने जाते थे इसी कोटे से दूसरे राज्यों से आये सामाइन वर्ग के उम्मिद्वारों को भी नौकरी दे दी जाती थी इस एरिया में सामाईन कोटे से ट्राइबल एरिया के लोगों को ही नौकरी दी जाए इसके लिए जो संग्ठन खड़ा हुआ उसका नाम समानता मंच था हलाकि संग्ठन की स्टापना तो 2004 में ही हो गई थी लेकिन रायज इस तर पर इस संग्ठन को तब पहचाना गया जब 2013 के चुनावों से ठीक पहले समानता मंच ने बासवाड़ा में एक बड़ा प्रदर्शन किया चुनाव सामने था और समानता मंच के बैनर तले ट्राइबल एगिया का सामाइन वर्ग बड़े इस तर पर लाम बंद हो रहा था तब ही भाजपा के वोट वैंक में सैंद लगाने की नियत से ततकालिन मुखमंत्रिया सोग गहलोड ने सामाइन कोटे की सीटें इस्तानिय उम्मیद वारों से भरे जाने की गोष्णा कर दी कॉंग्यस ने भाजपा के वोट वैंक में सैंद लगाने की कोशिश की लेकिन हो गया इसका ठीक उल्टा इस गोष्णा के साथ ही कॉंग्यक के प्रम प्रागत आदिवासी वोट वैंक का धिरूवीकरन हो गया और अब इलाके में वाम पंती दल अपनी जड़े जमाना शुरू करते हैं और मिशन 73 का नित्रत जो लोग कर रहे थे उसमें भी जादातर वाम पंती दलों के ही लोग सामिलते चर्चित कम्यूनिस्ट नेता मेग राज तावड के हाथ में मिशन 73 का पूरा नित्रत था जल्दी ही मिश सकने का डर सताने लगा चुनावों से पहले ही कॉंग्रेस ने मिशन 73 की 11 में से आठ मांगों को मान लिया लेकिन तीन मांगे अभी भी बाकी थी 2013 के विधान सवा चुनाव हुए और कॉंग्रेस को इस छेत्र में जबरदस्ट चटका लगा आदिवासी वोटवाइं के ध्रूबी करनने भाजपा की बल्ले-बल्ले कर दी और बास वड़ा डूंगर पूर से कॉंग्रेस को सिर्फ एक सीट आसिल होती है चुनाव के बाद मिशन 73 अचानक से सुस्त पड़ गया मिशन 73 के कुछ एसंतुष्ट लोगों ने अपना एक अलग रास्ता चुन लिया इसके अगवा बनते हैं एक सरकारी टीचर भावर परमार अब बात भावर परमार पर करते हैं पैसे से प्राइमरी टीचर भावर परमार उस छेत्र के जाने माने आदिवासी एक्टिविस्ट और चिंतक हैं मिशन 73 से पहले वामसेथ जैसे संगठनों से इनका जुड़ाव रहा जब मिशन 73 से भावर परमार अलग हुए तो उनके साथ इस छेत्र के आदिवासी करमचारी और एक्टिविस्ट जोड़ जाते हैं भावर परमार इस पूरे छेत्र में चिंतन सिविर लगाना शुरू करते हैं खास बात यह थी कि इस तरह के चिंतन सिविर में गैर आदिवासी का आना पूरी तरह से वरजित था धिरे धिरे पूरे छेत्र में एक अलग तरह का माहोल खड़ा होने लगता है जै जोहार के नारे जहारखंड से राजिस्थान के ट्राइबल एरिया में पहुंचने लगते हैं इस तरह के चिंतन सिविर की संक्या इतनी बढ़ने लग जाती है कि पुलिस और प्रिसासन इन्हें संदिक द्रश्टी से देखने लगता है ऐसी भी घटनाए हुई कि बहुत बार पुलिस को इन सिविरों पर रोक लगानी पड़ी जै जोहार राजिस्थान कैसे पहुंचा इसकी भी एक दिलचस्थ कहानी है भवर परमार खुद बताते हैं कि एक बार आदिवाची दिवस के मौके पर वे जारखंड गई हुए थे वहाँ उन्हें पता चला कि जारखंड में इतने बड़े इस्तर पर आदिवाची दिवस मनाया जाता है वहीं से विचार आया कि क्यों ना राजिस्थान के ट्राइबल एरिया में भी ऐसा ही कुछ किया जाए जब इतना कुछ पक रहा है तो उससे राजनीती आखिर कैसे अचूती रह सकती है सामाजिक चेतना के बाद मिसन 73 से अलग होकर बना भील परिवार राजनीती में जिल्चस्पी दिखाने लगता है कुछ घटनाओं को भी इसके लिए जिम्मेदार माना जाता है ऐसी ही एक घटना सेमलिया पंडया नाम के गाउं में होती है आदिवासी विचारक और समिधान सभाके सदेशित जैपाल सिंग मुंडा की तीन जन्वरी को जैनती मनाने का एक कार्यक्रम तै था लेकिन जब पुलिस प्रसासन से अनुमती मांगी गई तो अनुमती देने से इनकार कर दिया तैयारी पूरी हो चुकी थी तो पुलिस को जैनती मनाने के लिए गाड़े गई तंबू उखार देने पड़े समझिक चेतना से सुरूआ यूए अन्दोलंग 2018 के चुनाव आते आते राजनिती में प्रवेश कर गया 2018 के चुनाव के लिए यहां एक राजनिती पार्टी बनाने पर तेजी से कान शुरू होता है लेकिन चुनाव में 6 महिने से भी कम वक्त बचा था और पार्टी रजिस्टर्ड नहीं हो पाई इस हालत में गुजरात के भील नेता चोटू भाई वसावा उम्मीद की किरन लेकर आ गए 2013 में NDA से नाराज होकर चोटू भाई ने अपनी भार्थिये ट्राइबल पार्टी बना लिकी आनन फानन में भील परिवार का एक सिष्ट मंडल सोटू भाई वसावा से मिलता है राजिस्तान में BTP की एंट्री हो जाती है और BTP का राजिस्तान में पहला प्रियोग सफल रहता है 84 से राजकुमार रोत और सागवाडा से राम प्रताप जीत दर्ज कर लेता है BTP की धमागेदार एंट्री के बाद में अब BTP उस छेतर में लगातार पाउं पसार रही है जो कि कॉंग्रिस के लिए बहुत बड़ी चिंता का विशय बना हुआ है अब ऐसी चर्चा है कि BTP उसी इलाके में अपना जनाधार बढ़ाने के लिए लगातार केंपेन कर रही है और इस बार एक स्टेट जी के तहत बड़े इस तर पर चुनाव लड़ने की तैयारी है वहीं भारतिय जनता पार्टी को कहीं न कहीं डर है कि अगर BTP का जनाधार बढ़ता है तो जो 2013 के चुनाव में उसे फायदा हुआ था वो कहीं न कहीं खिसक जाएगा वहीं अगर बात करें दूसरे संग्ठनों की तो RSS का संग्ठन है वनवासी विकास परिशत वह लगातार इस छेत्र में सक्रिये बना हुआ है एक और घटना पर जिक्र कर लेते हैं 2020 में कांकरी डूंगरी नाम का कांड तो आपने सुना ही होगा एक बरती को लेकर युवा पहाड़ी पर चड़ जाते हैं उसके बाद में वह आंदोलन करते हैं तो आंदोलन हिंसा में बदल जाता है हिंसा उस इसतर पर होती है कि पूरे राजिस्थान को वह घटना जगजोर देती है उसके बाद में लगातार इस तरह की मीडिया रिपोर्ट्स आती है कि डूंगरपुर भासवाड़ा और प्रताबगड के राश्ते राजिस्थान में नक्षलवाद प्रवेश्च कर चुका है खेर ये सब अलग तरह की बैस है लेकिन इतना तय है कि राजिस्थान के आदिवासी बहुल इलाके में जो कुछ चल रहा है बहुत बड़े इस्तर पर चल रहा है और आदिवासी नौ जवानों में वामपंथी विचारधारा लगातार पैट करती जा रही है जो कि कॉंग्रेस के लिए कही न कहीं चिंता का वीशे है जो कि भाजपा के लिए भी कही न कहीं चिंता का वीशे है और उन्ही समीकरणों को साधने के लिए लगातार नरेंदर मोधी मानगरदाम आ चुके हैं और उसी क्रम में अब राहूल गांदी 9 अगस्ट को मानगरदाम से एक बड़ी जन्म सभा को संबोधित करेंगे राजिस्तान कॉंग्रेस के बड़े नेता वहां पर पड़ाव डाले हुएं जादा से जादा भीर जुटाई जाए यह मुद्दा केवल राजिस्तान का नहीं है चुकि मानगरदाम पॉलिटिक्स का इतना बड़ा पावर सेंटर बन चुका है कि तीन प्रदेसों के समीकरण वहां से साधे जा सकते हैं मैं एक बात करूँ गुजरात मद्परदेस और राजिस्तान और इन से लगते हुई लगबग सो सीटों को मानगरदाम प्रभावित करता है इस बात में इस बात से इंकार नहीं किया जा सकता कि मानगरदाम आज भील आदिवाशियों का सबसे वहां से कोई बड़ी घोशना कर सकते हैं फिर ये एक रिपोर्ट थी कि किस तरह से राजिस्तान में मानगरदाम है वो ना केवल राजिस्तान बलकि तीन प्रदेशों के लिए एक पॉलिटिक्स का पावर सेंटर बंदा जा रहा है इसी तरह के मुद्दों को जानने और झाल